हेलो दोस्तों, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका माउंटेन लाइफ सिमुलेटर की एक और नई मजेदार गेम प्ले वीडियो में। तो गाइस, पिछली वीडियो में हमने यहाँ पर अपना एक छोटा सा प्यारा सा घर बनाया हुआ था, जिसको बनाने में काफी टाइम और काफी स्ट्रगल लग गया। पहले तो ये घर बन नहीं पा रहा था, बट कैसे करके हमने बना दिया है। और अभी देखोगे तो मेरा हंगर भी बढ़ रखा है और मेरे पास पैसे भी बिल्कुल नहीं है। $10 सिर्फ मेरे पास पड़े हुए हैं और मेरे पास खाने को भी शायद से कुछ नहीं होंगे। खाने के लिए है, अच्छा खाने के लिए तो है, लेकिन अभी भी मेरे को पैसों की बहुत जरूरत है। इस घर में लाइट्स वगैरह बिल्कुल नहीं है, तो लाइट्स वगैरह भी आज लगाएंगे क्योंकि रात के टाइम में काफी ज्यादा अंधेरा हो जाता है। तो आज के वीडियो में भी बहुत ज्यादा मजे आने वाले हैं। जितने भी सारे लोग चैनल पर नए आएंगे, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, फटाफट से सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। सबसे पहले मैं खा लेता हूँ, जिससे कि मैं थोड़ा अच्छे से काम कर पाऊँ। और मुझे ये देखना है कि मैं स्टोरेज कैसे बना सकता हूँ, क्योंकि ये जो सामान मेरे पास पड़ा हुआ है फाइबर वगैरह, इसको मैं फेंकूंगा नहीं, बहुत मेहनत करके इसको मैंने कलेक्ट किया है। तो इसके लिए मैं स्टोरेज बना सकता हूँ या नहीं। स्टोरेज बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ से कहीं पर स्टोरेज है या तो मुझे स्टोरेज परचेस करना पड़ेगा शायद से उस वाले शॉप से, क्योंकि यहाँ पर स्टोरेज बनाने के लिए कुछ तो है नहीं। तो मुझे लगता है हमें उस शॉप पे जाना पड़ेगा, तभी हमारा काम हो पाएगा। उस शॉप पे जाने से पहले ना मैं थोड़े बहुत ट्री कट कर लेता हूँ। और ये जो डियर वगैरह है ना, इनको हंटिंग भी कर सकते हैं, तो देखते हैं हंटिंग के लिए कुछ परचेस कर सकते हैं या नहीं। कोई गन वगैरह मिल जाएगी ना तो आज हंटिंग भी करेंगे। हंटिंग से हो सकता है थोड़ा प्रॉफिट हम अर्न कर पाए। अभी तो मैं फटाफट से ट्री कट कर लेता हूँ। इन्वेंट्री में अभी देखो हमारे पास काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। इतना सामान लेके चलेंगे तो इसको सेल करके थोड़े से पैसे कमा लेंगे, क्योंकि पैसों के भी बहुत ज़रूरत है। 10 रुपये में तो कुछ नहीं होने वाला है। और मेरे पास अब खाना भी नहीं बचा है, जितना खाना था वो सब मैंने खा गया। मैं ये सोच रहा हूँ गाइस, यहाँ पर मैं बहुत सारे ट्री कट करते जा रहा हूँ। एक टाइम ऐसा आएगा कि यहाँ पर एक भी ट्री नहीं बचेगा, तो मैं ट्री उगाऊंगा कैसे फिर? भाई ये पूरा जंगल खाली हो जाएगा। देख रहे हो मैं काटते काटते कहाँ तक आ गया। इधर साइड का तो पूरा सफाया ही कर दिया है। चलो गाइस, तो हमारी पूरी इन्वेंट्री फुल हो चुकी है। अब फटाफट से चलते हैं शॉप पे, वहां पर ये सारी चीजें सेल कर देंगे। गेट पहले मैं बंद कर देता हूँ, पता चला कोई जानवर घुस गया हमारे घर पे। भाई कुछ ज्यादा ही यहाँ पर एनिमल है। ये देखो एक ये रहा, ये फॉक्स यहाँ पर ऐसे ही घूमे जा रही है। काश मेरे पास गन होता ना तो इनको मारता मैं, फिर इसके बाद इनको सेल करके थोड़े पैसे कमा लेते। मैं देखता हूँ गन कितने का है, अगर गन सस्ते का होगा तो मैं परचेस करके लाने वाला हूँ। फिर करेंगे हंटिंग, दबा के हंटिंग करेंगे, जितने दिख रहे हैं सबको मार के सेल कर देंगे, थोड़ा अमीर तो हो जाएंगे हम। और अभी अपने घर के लिए भी बहुत सारी चीज़ें बाय करनी है, जिसके लिए बहुत ज़्यादा पैसे लगने वाले हैं। अभी शुरुआत के टाइम में ना पैसे कमाना ही थोड़ा मुश्किल है। ओके, तो अब हम यहाँ पर आ चुके हैं। फटाफट से पहले सेल करते हैं जितनी भी चीज़ें हमारे पास। फाइबर भी है ना, फाइबर भी सेल कर देता हूँ। ठीक है, 290 हो गए। और जितने भी वुड हैं वो सेल कर देते हैं।
970 रुपये हो गए भाई साहब, बहुत पैसे हो गए हमारे पास। टूल्स में मिलेगा ना हमें हंटिंग वाला, यहाँ पर तो है ही नहीं। हंटिंग के लिए कहाँ मिलेगा? अच्छा ये रहा हंट, ठीक है। फिशिंग रॉड है 250 का, ये रहा बोल्ट शॉटगन, ये है 600 का। ओके 600 का शॉटगन। और उसके बाद हमें शॉटगन का सेल्स भी बाई करना पड़ेगा, $25 में 5 आता है। बाई करूँ या रहने दूँ अभी? वैसे बाई कर सकते हैं। वेट, ये बाई करने से पहले मैं लाइट बाई कर लेता हूँ। पहले हम वॉल लैम्प बाई करेंगे, 2 ये ले लेते हैं। सीलिंग लैम्प लें या नहीं, एक ले सकता हूँ वैसे, नहीं 2 इसको ले लेता हूँ। और ये क्या है, फ़ैन के साथ है क्या? इसमें फ़ैन भी लगा हुआ है। एक ये दे दो और बस बस इतना बहुत है। अभी टूल्स में चलते हैं, नहीं हंट में चलते हैं और इसको बाय करते हैं। Okay done scene. और शॉटगन की सेल बाय कर लेते हैं, 2 या 3, ठीक है। अरे यार मैं एक चीज़ तो भूल ही गया, फूड कौन बाय करेगा भाई? खाना तो हमारे पास है ही नहीं। 1 2 3 4, 4 ब्रेड बस आए अभी, 5 आ सकते हैं। भाई मैं तो भिखारी हो गया यार, 5 रुपए बचे मेरे पास। जी भाई इतना भिखारी कैसे हो सकता हूँ। और अभी प्लांट्स भी बाय करने थे हमें, ये रहा ना, ये सब बाय करना है। और ये ना, और ये ले सकता हूँ क्या? ये गार्डन जो है ना, शायद से इसमें हम कुछ उगा सकते हैं। ओ चेस्ट, ये रहा चेस्ट, हमें बाय करना था भाई। टीवी वगैरह भी है यहाँ पर, गेम कंसोल भी है। ओ भाई साहब इतनी चीजें हैं भाई। एक तो चेस्ट मैं बाय कर सकता हूँ वैसे, कुछ करना नहीं है। यहाँ पर चल के पट से कट कर लेता हूँ। वेट वेट वेट, शॉटगन हमारी कहाँ गई? इसको लेता हूँ और इसको मैं मारता हूँ। क्या मैं मार सकता हूँ यहाँ से? रुक जा, वहीं रुक। है फायर कैसे होता है? हेलो, एमो किधर है भाई? हाँ जी भैया जी। अच्छा इसको रीलोड करना पड़ेगा। ओके, अरे सॉरी सॉरी, मैं गधा हूँ, मैं गधा हूँ, मेरी गलती है। अब रीलोड हो गया। अब कहाँ गया वो? कहीं दिख रहा है? ओ दिख गया दिख गया दिख गया, ये रहा, ये ले आ ये। अरे बच गया भाई, ये कैसे बच गया? एक तो ये भागता इतनी तेज से है। ये रहा, अभी देखो दिख रहा है। अगर इस बार नहीं लगा ना तो फिर बेकार है। लग जा प्लीज। हाँ ये कैसे नहीं लगा भाई, मैं नहीं मानता। इतना अच्छे से मैं मार रहा हूँ फिर भी नहीं लग रहा। किधर गया? एक तो ये नल्ला इतनी तेजी से भागता है, पता भी नहीं चलता किधर गया। ओ फॉक्स किधर है? ये रहा। अब देखो अच्छे से मारा भाई, क्या ये नल्ला शॉटगन। आ ये मार दिया मार दिया भाई, बहुत टाइम लग गया इसको मारने में। चलो इसको मार दिया। अभी मेरे पास एक और बुलेट बचा है, इसको रिलोड कर लेता हूँ।
भाई बुलेट तो और परचेस करना पड़ेगा। और कुछ मिल जाते तो उनको भी मारता। हिरण वगैरह दिख जाती तो HUNTING कर लेते। अभी कुछ दिख नहीं रहा। हमारे घर के साइड तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इधर तो एक भी नहीं दिख रहा है। ऐसा कैसा जंगल है भाई, इतने घनघोर जंगल में एक भी एनिमल नहीं दिख रहा। ओ दिख गया दिख गया, एक बुलेट में मारना है मुझे। आ ये है जी, कैसे भाई? हेलो, मैं नहीं मानता भाई, मैं नहीं मानता कि ये मिस हो सकता है शॉट। ये ले अब भाई, ये गन नल्ली है भाई। Short gun I guess long range में काम नहीं कर रहा है, शॉर्ट रेंज में मार ले रहा हूँ। अभी भी मेरे पास 6 बुलेट बचे हैं ना, तो थोड़ी सी और HUNTING कर लेते हैं। कोई दिखा? अच्छा ये रहा फॉक्स एक और। रुक जा फॉक्सी, रुक जा, कहाँ भाग रहा है? कहाँ भागेगा बच्चे, जहाँ जाएगा वहां आके मारूंगा। कुछ ज़्यादा ही दूर आ गया शायद से मैं उस शॉप से HUNTING के चक्कर में। रुका है रुका है, ये ले भाई। कैसे यार ये नल्ली शॉटगन भाई, एक बुलेट नहीं पड़ रहा है। 3-3 बुलेट में तो मैं एक को मार रहा हूँ। यहां से मार सकता हूँ? छी भाई, एक नंबर की घटिया शॉटगन है ये। इससे अच्छा तो मैं चाकू से मार लेता। किधर गया? रुक जा बच्चे, अरे रुक जा भाई। भाई जितने पैसे में गोली खरीदी है उतने पैसे तो मेरे को मिल जाए। अरे रुक जा प्लीज यार, मेरे लिए रुक जा भाई, बहुत पैसे लगा के गोली खरीदा है, तू तो मर ही नहीं रहा है। ये तो भाग गया भाई। 2 बुलेट बस बचा, नहीं 4 बचा है ना, 4 में एक को निपटाता हूँ। अभी मैं पूरा जंगल घूम लिया, मेरे को एक भी एनिमल नहीं दिखा। एक दिखा यहाँ पे। आ ये भाई, छी भाई, ये इससे घटिया गन मैंने आज तक नहीं देखा। मर गया मर गया, चलो मर गया भाई। क्या बताऊँ यार, इतना घटिया गन। एक और दिखा शायद से, नहीं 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 नहीं, एक और दिख जा भाई। सिर्फ 2 बुलेट बचा है, आखिरी ट्राई है। वैसे मैंने कितनों को मारा? 3 मारा ना? हाँ 3 मारा। एक और मिल जाता तो लपेट लेता। कोई तो दिख जाओ, कोई दिख जाओ, कोई दिख जाओ। ओ दिख गया दिख गया दिख गया। इसको आराम से मारेंगे एक ही बुलेट में। आ ये है, वाह भैया जी वाह, पूरी बुलेट खत्म हो गई, इसको लगा भी नहीं। छी भाई, नल्ला एमर हूँ मैं। चलो कोई बात नहीं गाइस, एक काम करते हैं, थोड़े से ट्री कट कर लेते हैं, क्योंकि अभी इन्वेंट्री पूरी खाली है हमारी। तो जितना भी हमारे पास जगह है ना उतना ट्री कट करके इसको सेल कर देंगे, इससे हमारे पास थोड़े से पैसे भी आ जाएंगे। तो मैं फटाफट से ट्री कट कर लेता हूँ। चलो गाइस, वैसे यहाँ पर आए हुए हमें रात भी हो गया, काफ़ी टाइम पहले हम आए थे और धीरे धीरे देखो रात होने लग गया। कोई और एनिमल भी दिख रहा है, ये रहा एक और एनिमल दिख गया। लेकिन भाई ये गेम इतना डार्क है कि कुछ दिखता ही नहीं है। अभी शाम का टाइम है और देख लो कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो मैं यहाँ से कुछ चीज़ें बाय कर लेता हूँ पहले। सबसे पहले तो मैं सेल कर देता हूँ जितना भी वुड कट किया।
ओके, इसको सेल करने के बाद हमारे पास 625 रुपये हो गए। और इसको भी सेल कर सकता हूँ, ठीक है, ये सेल कर दो और ये सेल कर दो। ये $200 का मिल रहा है, हैं $1000 मेरे पास हो गए। ये भी सेल करो। रॉ मीट को मैं पका के खा सकता हूँ क्या? अभी के लिए सेल कर देता हूँ। और भी है $1300। ओ भाई साहब, बहुत पैसे मेरे पास हो गए। तो अभी ना बहुत सारी चीज़ें बाई करते हैं यहाँ से। सबसे पहली चीज़ तो मुझे बाई करना है चेस्ट। 1 2 3, 3 चेस्ट दे दो। टूल्स में क्या बाई कर सकते हैं? पेंट ब्रश, अभी ये सब रहने देता हूँ। प्लांट बाई कर लेता हूँ, 2 ये प्लांट दे दो। और उसके बाद ये मैं बाई करता हूँ, देखता हूँ इसमें कैसे उगते हैं। 3 ये बाई कर लेता हूँ। फूड बाई करना है पहले, ब्रेड बाई कर लेते हैं थोड़े से, 5 ब्रेड, थोड़े से ये बाई कर लेते हैं। किचन वाला आइटम तो अभी हमें बाय नहीं करना। बाथरूम वाली चीज़ें भी अभी बाय नहीं करनी क्योंकि बाथरूम हमारे पास है नहीं। ये एक चेयर बाय कर सकते हैं, मिरर बाय कर लेते हैं, एक चेयर बाय कर लेते हैं। और उसके बाद एक ड्रेसिंग टेबल बाय कर लेते हैं। वाह भाई वाह, बहुत सारी चीज़ें हमने बाय कर लिया। एक ड्रॉर्स भी सोच रहा हूँ बाय कर लेता हूँ। एक ये ड्रॉर्स दे दो। फायर प्लेस चाहिए, 300 का है यार फायर प्लेस। कोई बात नहीं, अगली बार आएंगे ना तो फायर प्लेस भी लेके जाएंगे। सुबह हो गया? नहीं, बहुत ज़्यादा रात हो गया। अब यहाँ से हम फटाफट से निकलते हैं घर को। सुबह का आए आए यहाँ पर बिल्कुल ही रात हो चुका है। मेरे हिसाब से रात के 12 बज रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा सन्नाटा हो गया है, आसपास में कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है। अरे वो बाय नहीं किया, wait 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 wait, bullet तो बाय नहीं किया, बुलेट बाय करना है। वो बाय किए बगैर मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि सुबह उठूंगा ना तो थोड़ी सी और हंटिंग करूंगा, क्योंकि मेरे घर के आसपास बहुत सारे एनिमल है तो उनको मार सकते हैं हम। 1 2 3 4 5, बस इतना ही दे दो, बहुत ज़्यादा है। थोड़ा खाना खा लेते हैं, थोड़ा और खाना ले लेते हैं वैसे, क्योंकि पैसे तो हमारे पास पड़े हुए हैं। अब मेरे पास $45 बस पड़े हुए हैं, इससे ज़्यादा तो बिल्कुल नहीं है। तो अब फटाफट से निकलते हैं घर को। ओके गाइस, तो हम आ चुके हैं अपने घर पे। बंद करो, टॉर्च जलाओ, थोड़ा बहुत ज़्यादा अंधेरा हो रखा है। सबसे पहले तो अपने घर में एक टॉर्च लगाता हूँ। भाई किसकी आवाज़ आई? बहुत डरावनी सी आवाज़ आई भाई, कुछ तो आवाज़ आई मेरे को बहुत डरावनी सी। सबसे पहले तो एक लाइट लगाता हूँ, इसको हम लगाते हैं किधर को? भाई कुछ तो दिख नहीं रहा, मैं किधर को लगाऊँ? हैं, लाइट कहाँ गया? ये कहाँ पर लाइट लग गया? <laughs> ओ भाई साहब एक बार ये देखो गाइस, ये कहाँ पर लगा हुआ है। चलो ऑन कर दिया, अब मस्त उजाला हो चुका है। चलो कोई बात नहीं, उसको हम सही कर देंगे। सबसे पहले और भी जो लाइट्स थे ना उनको लगा लेते हैं। एक तो बाहर साइड को लाइट लगाता हूँ, इसको मैं लगाता हूँ इस साइड को, ये आ जाएगा यहाँ पर। चलो इसको भी करो ऑन।
ये हैं, ये कैसी जगह पर लगा है कि बाहर को रोशनी नहीं दे रहा। वाह भाई वाह, देख रहे हो ये सही है। ये वाले लाइट ना मैं यहाँ के लिए लाया हूँ, एक जैसे यहाँ पर लगाऊंगा। हाँ ये यहीं के लिए लाया था, बहुत सही लग रहा है यहाँ पर देखने में। एक इसको लगाऊंगा यहाँ पर, वैसे ना इसको बिल्कुल यहाँ पर लगाना चाहिए हमें, इस वाले जगह पर। अब इसको ऑन करते हैं। ये हुई ना बात। इसको भी यहाँ से हटाओ और इसको भी लगाता हूँ बिल्कुल यहाँ पर। चलो इसको भी करो ऑन। ओ भाई अब हमारा घर तो कुछ ज़्यादा ही चमक रहा है भाई। भाई ये गेम वालों को थोड़ी बहुत चीज़ें सही करनी चाहिए। गेम बहुत ज़्यादा डार्क है और नाइट के टाइम में इतना ज़्यादा लाइट, भाई कौन सा लाइट इतना लाइट देता है भाई, कुछ तो दिख नहीं रहा मुझे। ये वाला लाइट भी तोड़ो क्योंकि ये बहुत बेकार लग रहा है यहाँ पर देखने में। और इस वाले लाइट को ना एक काम करता हूँ, पीछे साइड को लगाता हूँ, इधर साइड को भी रोशनी रहना चाहिए, तो इसको लगाते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। और इसको करो ऑन। किधर गया, तो दिख ही नहीं रहा किधर है। वाह भैया जी वाह, ये देख रहे हो कहाँ पर लगा हुआ है। इसको लगाते हैं यहाँ पर ऐसे। चलो डन। अब थोड़ा सही है, हमारे घर के आसपास भी मस्त लाइट हो चुका है। और भी कुछ चीज़ें लाया था ना, ये प्लांट था, इस प्लांट को मैं रखता हूँ यहाँ पर, एक प्लांट यहाँ और एक और प्लांट था वो रखेंगे हम यहाँ पर, ये आ जाएगा यहाँ पर इस वाले जगह पर। नाइस। ओ भाई अब बढ़िया लग रहा है। ये सीलिंग लाइट यहाँ पर लगा सकते हैं ऐसे। इसको ऑन नहीं करता क्योंकि ऑलरेडी बहुत लाइट है। नहीं, इसको ऑफ करो और इसको ऑन करो और इसको ऑफ करो। हाँ अब बेटर लग रहा है। ये देखो गाइस, ये है हमारे घर का लुक जो कि बहुत ज़्यादा ही तगड़ा लग रहा है देखने में। रात हो चुका है तो मैं फटाफट से पहले सो जाता हूँ, उसके बाद सुबह को देखते हैं कि क्या करना है। तो गाइस अब सुबह हो चुका है और सुबह सुबह के टाइम में थोड़ा लाइट सही लग रहा है। ये थोड़ा लाइट जो है ये नेचुरल लग रहा है, वो तो बहुत ज़्यादा ब्राइट था, बहुत बेकार लग रहा था देखने में। भाई हमारा घर तो बहुत क्रेजी लग रहा है, कुछ भी कहो। मेरे पास खाने के लिए चीज़ें हैं, अभी मैं वो लाया था ना जिसमें मैं फार्मिंग कर सकता हूँ, ये रहा गार्डन वाला, इसको मैं लगा सकता हूँ। ओके तो इसको मैं ऐसे लगा सकता हूँ। Wait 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 wait, farming हम इधर को करेंगे। एक लगाएंगे हम यहाँ पर, एक लगाएंगे हम, एक और है इसको लगाएंगे इसके बाजू में यहाँ पर, और एक और है इसको लगाएंगे हम इसके बाजू में यहाँ पर। तो अभी मैं अपने घर में भी थोड़े चेंजेस करने वाला हूँ क्योंकि ये वाला जो एरिया है ना ये देखो थोड़ा सा कम लग रहा है, तो मैं सोच रहा हूँ इसको थोड़ा और आगे तक ला दूँ जिससे हमारे पास थोड़ा और स्पेस हो जाए। तो इसके लिए हमें चाहिए प्लैंक, फटाफट से प्लैंक कट कर लेता हूँ। ओके फॉक्स फॉक्स फॉक्सी रुक जाओ रुक जाओ, रिलोड करो फटाफट से इसको निपटाते हैं पहले आराम से।
ये ले भाई, कैसे यार ये नल्ली गन भाई, मैं बहुत बेकार हंटर हूँ भाई, सच्ची बता रहा हूँ, बहुत बुरा हंटर। चार चार बुलेट में तो एक को मार रहा हूँ मैं। अरे रुक जा भाई, किधर गया? वाह ये देखो मेरे पैर के नीचे घूम रहा है और मैं इसको ढूंढ रहा हूँ कहाँ गया। चलो एक को निपटा दिया, और कहाँ गई वो डियर्स वगैरह जो आते हैं ना, आ जाओ अब आओ, थोड़ी सी HUNTING कर लेते हैं भाई। और आज का मौसम कुछ ज़्यादा डार्क डार्क सा है। एक और एनिमल साउंड आई मुझे, इधर ही दिख जाओ, कहाँ हो भैया जी, दिख जाओ, आ जाओ आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, हम कुछ नहीं करेंगे, बस प्यार से एक बुलेट मारते हैं और कुछ नहीं। वाह अभी कोई नहीं दिख रहा। जब मेरे पास गन नहीं था ना तो भतेरों दिखते थे, जैसे जैसे रोड पे जाता था वैसे मुझे दिखते ही थे। अब देखो एक और दिख गया। रुक जा बच्चे, कहाँ भाग रहा है, कहाँ है? साउंड तो इसकी आ रही है इधर ही, ये रहा, चल सो जा। क्या भाई, इससे नल्ली गन मैंने आज तक नहीं देखी, मजाक नहीं कर रहा, सच्ची बता रहा हूँ, मेरा एम खराब नहीं है, ये गन घटिया है भाई, सच्ची बता रहा हूँ। अब मर जा, ठीक है कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, सह लेंगे। मतलब इतने नल्ले हंटर हम हो गए कि एक जो है लोमड़ी हमसे नहीं मर पा रही है। ठीक है भाई, अब तो देखो रुका हुआ है एक तो, ये भागता इतना है ना भाई। अरे हिरण मिल गई, ओ ये मारो मारो, रुको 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 रुको, अरे रुक जाओ रुक जाओ, कुछ नहीं करूंगा, रुक जाओ। अरे गलती से इधर चला दिया, मारा भाई, कैसे नहीं लग रहा, छी मर जा प्लीज। वाह भाई वाह, सच्ची बता रहा हूँ, मैंने एकदम निशाना लगा के मारा था, मैं मजाक नहीं कर रहा, सच्ची बता रहा हूँ। थोड़ा आराम से मारना पड़ेगा गाइस, देखो ऐसे नहीं होगा। बहुत बुलेट वेस्ट कर लिया भाई, बहुत ज़्यादा बुलेट वेस्ट कर लिया। अब जितने हैं ना उनसे थोड़ी अच्छे से HUNTING करते हैं। चलो एक तो मारा, डन, एक तो लग गया, ओके। और एक और इधर है ना, इसको भी मारते हैं। ये रहा ये रहा ये रहा, आराम से धीरे धीरे इसके पास चलेंगे। ओके देखो हमारे बिल्कुल निशाने पे है, ठीक है। आ ये पड़ा, वाह भाई ये भी बच गया था, ये भी बच गया था, भाग ही जाता ये। एक और, आ ये, अरे रुक जाओ चलो डन भाई, अब तो प्रो हो गया मैं, बहुत मार लिया। 3-4 तो मार दिए, नहीं 4-5 पता नहीं कितने मारे मुझे नहीं याद, जितने भी मारे। एक और दिख जाता तो फिर एक को और निपटा देता। मेरे पास अभी भी 11 बुलेट और पड़े हुए हैं, इनको सेल करने से ना बहुत पैसे मिलते हैं। एक और दिख गया, पूरा जंगल खाली कर देंगे। ये एक और निपटा दिया भाई, अब प्रो हंटर हो गया। शुरुआत के टाइम में थोड़ा सा मैं टाइम लेता हूँ, उसके बाद तो मैं वैसे ही प्रो हो जाता हूँ, कोई टेंशन नहीं है। अब और दिखा दो किधर को है, और कोई बचा है भाई? आतंक हो गया यार, मेरे आसपास के एरिया के जानवर तो भाग ही गए। नहीं एक है, बच्चे रुक जा, अरे रुक जा बच्चे, भाग मत। अरे ये मेरे मुंह पे आ गया। ठीक है ठीक है, कहाँ भाग के जाओगे, जहाँ जाओगे हमें पाओगे, रुक जाओ। Wait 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 wait, bullet waste नहीं करना, तो थोड़ा आराम से मारेंगे, कोई पंगे नहीं है भाई। बहुत तेजी से भाग रहा है ये तो। आइए चलो डन भाई। ये क्या 2 मीटर रेंज की शॉटगन है क्या? इतना रेंज भी कवर नहीं कर रहा। अरे रुक जाओ चचा, कहाँ गया? मेरे मुंह के सामने से भाग रहा है भाई। सच्ची बता रहा हूँ, इसको मारने में जितना मेहनत किया ना, 3 बुलेट बस बच्चे। छी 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 छी। अभी मैं अपनी तारीफ कर रहा था कि प्रो हंटर हो गया भाई। ये कैसे बच सकता है, ये वाला शॉट कैसे मिस हो सकता है गाइस? चलो मर तो गया, एक बुलेट बस बचा। ठीक है भाई, थोड़ा सा मुझे यहाँ पर ये फाउंडेशन और आगे तक लाना है। I think इतना। इसको भी लाते हैं, इसको भी लाते हैं। Done, not enough material. अच्छा ठीक है ठीक है, अभी प्लैंक काटता हूँ। अरे नहीं, मेरी गाड़ी गई गई गई। ओह बच गया भाई, मेरे को लगा गई हमारी गाड़ी, बिल्कुल इसको ऊपर ही गिर गया था पेड़। यहाँ पर ये फाउंडेशन लगाते हैं इस वाले जगह पर। आइए अब बढ़िया है। मैं यहाँ पर स्टेयर्स नहीं लगा सकता क्या? ऐसा कुछ रहना चाहिए भाई, बिना स्टेयर्स के काम कैसे होगा? यहाँ पर कुछ ये वुड स्टेयर, ओ ये रहा ना, मैं इसी को तो ढूंढ रहा था, यही तो हमें चाहिए था। ये लगेगा यहाँ पे जे बात। तो अब हम यहाँ पर आराम से ऊपर चढ़ सकते हैं और हमारे पास ये देखो स्पेस कितना ज़्यादा हो चुका है, यहाँ पर मस्त चिल कर सकते हैं। वैसे हमारे पास चेयर भी था ना, कहाँ गया चेयर, कहाँ गया? मैं चेयर भी बाय करके लाया था। ये मिरर है ना, मिरर तो लगाया ही नहीं भाई, थोड़ा अपना दीदार करें कैसा लगते हैं हम। अच्छा ये मिरर टेबल पे ही रख सकते हैं, तो पहले ड्रॉर्स रखते हैं। ड्रॉर्स को रखता हूँ मैं, इधर को रखूँ, यहाँ पर रखता हूँ, ठीक है। ये आ जाएगा यहाँ पर और इसके ऊपर रखेंगे ये वाला मिरर।
यहाँ पर भाई मैं तो दिख ही नहीं रहा भाई, ये कैसा मिरर है यार, मेरे को तो दिखाई नहीं रहा भाई। चेयर भी है, ये चेयर लगाएंगे हम यहाँ पर, इसको रोटेट करो, इसको लगाओ यहाँ पर। जे बात, यहाँ पर बैठ सकते हैं क्या? कैसी नल्ली चेयर है, बैठ भी नहीं सकते भाई। मस्त यहाँ पर ऐसे राजा की तरह बैठता मैं, एकदम राज करता इस जंगल पे, लेकिन ये नल्ली चेयर बैठने ही नहीं दे रही। और क्या है, ये है ड्रेसिंग टेबल ना, इसको लगा देते हैं, बैठ सकते हैं इस पे। नहीं, स्टोरेज में सामान रख सकते हैं, ठीक है। तो अभी मेरे पास तो कुछ है नहीं जो रखने लायक है। हाँ एक चीज़ और रह गया, चेस्ट लगाना तो भूल ही गया। तो चेस्ट को रख देते हैं हम इधर साइड को, इसको रोटेट करो। क्या बात है, हमारे पास स्टोरेज की भी कमी नहीं है, इसमें पूरा का पूरा हम सामान रख सकते हैं। तो अभी मैं चलता हूँ फटाफट से उस शॉप पे, थोड़ी बहुत चीज़ें और बाई करके लाता हूँ। और आज जो है मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है, बारिश भी होने लग गया है। बाथरूम वगैरह नहीं है अभी तक मेरे पास भाई, बाथरूम तो बनाना चाहिए वैसे, बिना बाथरूम के अभी तक हम जी रहे हैं। और मैंने मैप पे देखा था ना, एक चीज़ और अनलॉक हुआ था, मैं ट्री वगैरह कट कर रहा था ना तो कुछ तो आया था। ये क्या जगह है? फायर वॉच टावर। अच्छा ये फायर वॉच टावर है, यहाँ पर जा सकते हैं, शायद से यही अनलॉक हुआ था, कुछ तो आया था ऐसे ही। और कुछ बैज वगैरह भी मिले थे मुझे, वो भी देखता हूँ कि उसका क्या सीन है। हाँ ये लंबर जैक वाला मिला था, ये है 60 ट्री कट करूँगा तब ये हमें लंबर जैक जो है सेकंड मिलेगा, ठीक है। फिर इसके बाद 100 ट्री। ओ ऐसा सीन चलता है क्या, ठीक है ठीक है। और हंटिंग से जितना भी ये मीट वगैरह है ना, इसको मैं सोच रहा हूँ चल के सेल कर देता हूँ, क्योंकि ये अभी रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, सेल करके इससे अच्छे खासे पैसे भी बना सकते हैं हम। तो चलते हैं फटाफट से वापस उसी शॉप पे और सेल करते हैं इसको, कुछ नई चीज़ें भी लेके आएंगे। और अभी तो मुझे नहीं लगता कि रात होने वाला होगा, और बारिश के टाइम में तो बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। बस थोड़ा सा ऐसा बादल गरजते हैं यहाँ पर ना, एकदम कड़ाके की बिजली, मज़े आ जाते हैं। और जैसे ही बारिश हुआ ये रोड बिल्कुल साफ हो गया। पहले रोड पे बहुत ज़्यादा मुझे लगता है डर्ट था, अब सही हो गया। और बारिश का पानी भी इस रोड पे दिख रहा है, बढ़िया लग रहा है देखने में वैसे। ओ भाई नहीं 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 भाई, नहीं कड़कनी है बिजली, मेरे रोंगटे खड़े हो गए भाई, इतनी तेज से बिजली कड़की। मैं तो मजाक कर रहा था, ये तो सच्ची में बिजली कड़कने लग गया। अरे नहीं यार, ये तो कुछ ज्यादा जोर से कड़क रहा है बिजली। भाई बस सच्ची बता रहा हूँ, मेरे रोंगटे खड़े हो गए, अचानक से इतनी जोर से आवाज आई। ओ भाई साहब, चलो मैं इसको पहले सेल करता हूँ। अरे नहीं यार, माफ करो भाई, माफ करो, गलती से बोला था, इंद्रदेव तो नाराज ही हो गए मेरे ऊपर भाई। सेल करते हैं इसको फटाफट से। क्या सेल करना है हमें? ये सेल करना है। 4 थे मेरे पास, 245 रुपये हो गए। ये भी सेल कर देते हैं। ओ नो भाई, मेरे कान फट रहे हैं, सच्ची बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा तेज। इसको भी सेल करो। Raw meat 1500 रुपये मेरे पास हो गए भाई, पैसे तो मेरे पास तगड़े हो गए यार। और अभी थोड़ा खाना खा लेता हूँ, पेट भी फुल हो चुका है। बारिश तो मस्त हो रहा है भाई, सच्ची बता रहा हूँ, बारिश में अच्छा लग रहा है देखने में, बहुत ज़्यादा तगड़ा लग रहा है देखने में। और कुछ ज़्यादा ही तेज़ी से बारिश हो रहा है। कोई बिजली कड़कते हुए दिख जाए तो मज़ा ही आ जाए। दिख रहा है क्या? ओ नो भाई साहब, क्या है ये भाई, सच्ची बता रहा हूँ मजे आ गए गेम में। और ये जो बारिश है ना बहुत ज़्यादा तगड़ी वाली है। कोई बात नहीं, हम तो काम करने वाले हैं भाई, बारिश कितनी भी तेजी से हो, नहीं नहीं नहीं, बहुत तेजी से हो रही है बारिश, कितनी भी तेजी से हो हम काम करते हैं। थोड़ा सा ट्री कट करके ना इसको भी सेल करता हूँ। भाई ये क्या हो रहा है? मुझे लगता है गाइस मुझे घर चले जाना चाहिए क्योंकि बहुत ज्यादा तेज से हो रहा है भाई, सच्ची बता रहा हूँ, डर लग रहा है इतनी तेजी से बिजली। ओ भाई बिजली भी गिर रही है इसमें तो। ओ ये गाइस नहीं नहीं, अब मैं वापस जा रहा हूँ सीधा घर पे। हो गया भाई, इतनी तेजी से बिजली कड़क रही है, सच्ची बता रहा हूँ, एकदम से डर लग जा रहा है। मैं फटाफट से जाता हूँ घर पे और चुपचाप से सो जाता हूँ क्योंकि ऐसे में तो नहीं हो पाएगा भाई, मैं यहाँ पर फंस जाऊंगा। पता चला बहुत ज़्यादा बाढ़ वाड़ आ गई यहाँ पर तो मैं यहीं पे रह जाऊंगा। इससे अच्छा मैं चुपचाप को घर जाऊँ और सो जाता हूँ। शायद से सोने के बाद ना इसको हम स्किप कर सकते हैं, पता नहीं वो घर जाने के बाद ही पता चलेगा हमें। लेकिन जो बिजली कड़क रही है ना, वो भाई साहब कान फट जा रहे हैं मेरे तो एकदम। अगर आप लोग हेडफोन लगा के देख रहे हो तो सॉरी दोस्तों, कान तो मेरा भी फट रहा है, आपका भी फटेगा, मैं कुछ नहीं कर सकता इसमें। चलो गाइस इसको करो बंद। भाई घर में आने के बाद थोड़ा सुकून मिला भाई, बाहर साइड को तो हालत खराब हो जाता। देख रहे हो अभी भी कितनी तेजी से बिजली कड़क रही है। ओके तो मैं सो भी नहीं सकता, मैं करूँ क्या फिर? चलो कोई बात नहीं, घर में बैठे रहते हैं, कल का इंतज़ार करते हैं, यहाँ पर मस्त बैठ के चिल करते हैं। देखो गाइस मैं सो तो नहीं सकता, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं एक बार को ना इस वाले जगह पर हो के आता हूँ। बारिश हो रहा है और कुछ कर भी नहीं सकते, तो फटाफट से मैं चलता हूँ उसी वाले जगह पर और हो के आता हूँ, देखता हूँ वहाँ पर आखिर है क्या। ये वाला रोड सीधा पकड़ के चला जाऊँगा ना तो मैं वहाँ पर जा सकता हूँ। चलो हो के आते हैं। भाई गेम का साउंड कम करना पड़ेगा, इस साउंड पे मैं अब ज़्यादा देर नहीं खेल सकता। ऑडियो मास्टर ऑडियो को थोड़ा कम करो, इसको भी कम करो, इसको भी कम करो। ठीक है भाई, बहुत ज़्यादा है।
और बारिश के टाइम में निकले हैं तो मस्त चिल करके मजे करते हैं भाई। म्यूजिक बजा सकते हैं तो मजे ही आ जाते हैं। ये कोई ब्रिज है, यहाँ पर देखो कितना ज़्यादा पानी आने लग गया, बारिश की वजह से बाढ़ भी ना आ जाए। अच्छा यहाँ पर एक छोटी सी रिवर भी है। यहाँ पर आ चुके हैं, थोड़ी दूर और रह गया। इधर को भी एक पेट्रोल पंप है, चलो चलते रहते हैं भाई। ड्राइव करने में तो बहुत मज़े आ रहे हैं वैसे। अरे यार हमारी कार ठुक गई। और एक चीज़ अभी मैंने देखा, मेरे कार का फ्यूल भी हाफ से ज़्यादा कम हो चुका है, तो फ्यूलिंग भी मुझे करवाना पड़ेगा। तो मैं इसी वाले पेट्रोल पंप पे फ्यूलिंग करवा लेता हूँ, पता चला कहीं पर ख़त्म हो जाए तो इस बारिश में हम कहीं पर भी फंस सकते हैं। तो यहीं पर फ्यूलिंग करवा लेते हैं। भैया जी फ्यूल डाल देना। $74, बहुत महंगा है ये तो। रात होने वाला है गाइस, मुझे दिन के टाइम में जाना चाहिए था। बारिश की वजह से पता भी नहीं चल रहा है कितना टाइम हो रहा है। ये क्या है? ओ भाई इतनी बड़ी लेक गाइस, ये देखो यार। बारिश के टाइम में तुम्हें ऐसे नज़ारे इस गेम में कभी भी देखने को नहीं मिले होंगे। कितनी बड़ी लेक है ये, क्या बात है, बढ़िया चीज़ देखने को मिल गया। अभी मुझे यहाँ से कितना दूर जाना है, बस थोड़ी दूर और जाना है। ओके आ गए आ गए आ गए, लेकिन जाएं कैसे वॉच टावर पे? हैं जी रास्ता तो कहीं पर है नहीं, ऐसे जा सकते हैं? इस वॉच टावर में हमें ऐसे शॉर्टकट जाना पड़ता है। वाह भैया जी वाह, भैया तो कुछ ज़्यादा ही पहाड़ी है यार। भाई मैं अपनी कार को यहाँ पर फंसाना नहीं चाहता। दिन के टाइम में आएंगे तो कुछ पता चलेगा, क्योंकि रात के टाइम में तो कुछ भी नहीं दिख रहा, बिल्कुल अंधा दिख रहा है। तो अब मैं चुपचाप से घर जाने वाला हूँ और सो जाने वाला हूँ। चलो गाइस फाइनली हम अपने घर पे वापस आ गए और जैसे ही घर पे आए ये देखो बारिश भी बंद हो गया। लेकिन जो भी है गाइस मजे तो बिल्कुल आ गए, एक नंबर के मजे आए हैं। अब चलते हैं फटाफट से सो जाते हैं। तो गुड नाइट दोस्तों। आज का सुबह गाइस कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है, हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। कार का लाइट मैंने ऑन ही छोड़ रखा था, इसको बंद करते हैं। और इस बारिश में पकौड़े खाने को मिल जाते हैं तो मज़े आते हैं, बट मेरे पास अभी सिर्फ ब्रेड है तो मैं ब्रेड खा के ही रह लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, पकौड़े नहीं मिल रहे तो। आज हमने हंटिंग भी कर लिया, अपने घर को भी थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया, थोड़े बहुत जगहों को भी एक्सप्लोर किया। तो चलो आज की वीडियो के लिए तो बस इतना ही रहेगा। I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।